या कोई ऐसा है जो दोनों कर रहा है? तो चलिए शुरुआत करते हैं sambit patra जी से। आप और आपकी सरकार पर यह आरोप है कि आप रोजाना टीवी पर बैठकर भाषणों में पहुंचकर देश को बांट रहे हैं और उस बांटने की राजनीति से वोट हासिल कर रहे हैं। क्या है आपका जवाब?
देखिए, आज मैं सुबह यहाँ आया तो एक बड़ा ही रोचक संदर्भ हुआ है। मैं टीवी ऑन किया तो देख रहा था कि congress का एक कद्दावर नेता कह रहा था टीवी पे कि आप तो सिर्फ मेरी लाज रखो, congress गई तेल बेचने। यह हुआ है, आज हेडलाइन में चल रही है कि jeetu patwari जो congress के कद्दावर नेता है मध्य प्रदेश के, वो कह रहे हैं congress गई तेल बेचने। मेरे बड़े भाई sanjay niruppam जी यहाँ घी बेचने आए हैं और आप कह रहे हैं कि हम जो हैं फूट लगा रहे हैं।
फिर तेल और घी में कर दिया फर्क।
देखिए, जहां तक, जहां तक, जहां तक आपका जो मूल प्रश्न था कि कौन फूट डाल रहा है और कौन राज कर रहा है, और रंगों के विषय में भी आपने बात की, मैं आपको बता दूं, आपके मंच पे मैं जानबूझ के भगवा पहन के आया और मैं यहां सीना ठोक के कहता हूं, हल्ला बोल के कहता हूं, अनेकों वर्ष तक इस देश में एक इस प्रकार की राजनीति धर्मनिरपेक्षता के नाम पर हुई कि भगवा और भगवा पहनने वालों को नीचा करके दिखाया गया कि ये तो भगवाधारी है, ये तो भगवाकरण है, सैफ्रोनाइजेशन है, भगवा आतंकवाद है, हिंदू पाकिस्तान है, हिंदू तालिबान है, अच्छा हिंदू है, गंदा हिंदू है। मैं कहता हूं मैं अच्छा हिंदू हूं, भगवा पहन के आता हूं। बताइए, ये बांटने की राजनीति है? बांटने की राजनीति नहीं है। मैं बताता हूं, अगर देश को आगे बढ़ना है तो अस्सी, मैं, मैं मानता हूं कि ये भी मेरे भाई हैं, ये मुसलमान है तो क्या हो गया, ये मेरे भाई हैं, हमारे खून हैं, हम सब एक हैं। मगर, मगर कोई बात नहीं, आप माने ना माने, मैं आपको भाई मानता हूं। मगर मैं आपको एक बात बताता हूं, मैं एक, एक बात बताता हूं आपको, देश आगे तभी बढ़ेगा जब अस्सी प्रतिशत लोग जो इस देश के हिंदू हैं गर्व से कहेंगे हमें अपनी संस्कृति, हमें अपनी सभ्यता, हमें अपनी कल्चर के प्रति गौरव है, हाँ हम भगवा हैं।
माइक उठा लीजिए सर।
जब हिंदू ये कहेगा, उसका अर्थ ये नहीं है हम बांट रहे हैं, उसका अर्थ ये नहीं है हम काट रहे हैं, उसका अर्थ ये नहीं है हम इनको अपना नहीं मानते हैं। सैकड़ों वर्षों से हिंदुओं ने सबको अपने छाती में बैठाया है, अपना माना है, अपना मान के पाला पोसा है, इसलिए बांटता हिंदू कभी नहीं है।